नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल में। मैं हूं आपका दोस्त ललित कुमार। दोस्तों, आज का वीडियो मैं उन लोगों के लिए लेकर आया हूं जो लोग काफ़ी काफ़ी साल से पूजा कर रहे हैं, लेकिन उनको उनकी पूजा का परिणाम नहीं मिल रहा। वो भी सोचने पर मजबूर हो जाते हैं कि आखिर हमसे क्या गलती हो गई जो हम इतने समय से पूजा कर रहे हैं, लेकिन परमात्मा ने हमें हमारी पूजा का फल नहीं दिया। तो दोस्तों, आज के वीडियो में मैं एक ऐसी विशेष चीज़ बताऊंगा जो काफ़ी लोगों से एक गलती हो जाती है। गलती छोटी होती है लेकिन परिणाम उन्हें बहुत ही बड़े भुगतने पड़ते हैं। देखिए दोस्तों, पूजा पाठ, कीर्तन, भजन का सबसे पहला जो नियम है वो ये होना चाहिए कि आपके शरीर में किसी भी प्रकार की नेगेटिव एनर्जी नहीं होनी चाहिए। नेगेटिव एनर्जी किसी भी प्रकार की हो सकती है। हो सकता है ऐसा काफ़ी केसेस में देखा जाता है कि किसी व्यक्ति विशेष के शरीर में कोई प्रेत आत्मा कई कई सालों तक, 10-10, 15-15, 20-20 सालों तक कब्जा करके बैठी रहती है और जब वो व्यक्ति पूजा पाठ करता है तो उसका फल उस व्यक्ति को ना मिलके उस प्रेत आत्मा को मिल जाता है और वो बहुत बलशाली हो जाती है और उसको बहुत नुकसान पहुंचाती है। आपने देखा होगा बहुत सारे लोग इतने बीमार रहते हैं कि ठीक ही नहीं होते, कितना भी इलाज करा ले लेकिन आए दिन कोई ना कोई समस्या उनको परेशान करती रहती है। ऐसे केसेस में वो पूजा करते हैं लेकिन उनको इसका लाभ बिल्कुल नहीं मिलता। अब इस केस में क्या करना चाहिए? अगर आप लोगों के साथ भी ऐसा ही हो रहा है कि आपको आपकी पूजा का पाठ नहीं मिल रहा, तो आप लोग भी सोचने पर मजबूर तो हो ही गए होंगे। अब जो बात मैं बताने वाला हूं वो सुनने में तो थोड़ी छोटी लगेगी लेकिन बहुत विशेष महत्व रखती है पूजा पाठ की दुनिया में। सुनिए दोस्तों, जब भी आप किसी भी प्रकार का पूजा पाठ करें तो वो पूरे तरीके से मानसिक होना चाहिए। आपके मुंह से कोई स्वर नहीं निकलना चाहिए, ना ही होठ हिलने चाहिए। पूजा ऐसी होनी चाहिए कि साथ वाले को पता ना लगे कि आप किस मंत्र का जाप कर रहे हैं, किसी को ये पता ना लगे कि आप कौन सी पूजा कर रहे हैं, किस भगवान की पूजा कर रहे हैं, किस मकसद से कर रहे हैं। अगर आप अपनी पूजा को जग जाहिर कर कर करते हैं तो उस पूजा का लाभ आपको उतना नहीं मिलेगा जितना आप सोच रहे हैं, या बिल्कुल ही नहीं मिलेगा। और अगर किसी प्रेत आत्मा ने आपके शरीर पर कब्जा किया हुआ है तो उसका पूरा लाभ उसको चला जाएगा और आपके शरीर में अनेक प्रकार की बीमारियां बनती हुई चली जाएंगी। तो ये बात विशेष तौर से ध्यान रखिए कि जब भी आप किसी भी मंत्र का जाप करें या किसी भी प्रकार की पूजा पाठ करें तो वो पूरे तरीके से मानसिक होनी चाहिए।
अब एक चीज़ बता दूं, अगर आप ऐसे पुरुष या स्त्री हो गए हैं जो जग कल्याण की काबिलियत रखते हैं, तब आप बोलकर किसी मंत्र का जाप कर सकते हैं, कोई कथा बोलकर बता सकते हैं। अन्यथा अपने लिए आप पूजा कर रहे हैं तो उसे पूरे तरीके से मानसिक रखिए, आपको निश्चित तौर पर लाभ मिलेगा। और अगर आपके शरीर में किसी प्रेतात्मा का वास है तो वो भी आपको छोड़कर चली जाएगी, क्योंकि आपकी जो खुद की आत्मा है, जो खुद की आपकी जीव आत्मा है, वो बली होने लग जाएगी। दोस्तों, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है, जिन लोगों को नहीं पता वो इसको करके देखिए, आपको निश्चित तौर पर इसका लाभ मिलेगा। यहाँ एक बात और बता दूं, जब भी आप कोई पूजा करें तो अपने पितरों के नाम के लिए ज़रूर कोई पूजा करें, उनके नाम से ज़रूर दान पुण्य करिए, क्योंकि जब तक आपके पितृ मजबूत नहीं होंगे आप अच्छी पूजा में सफल नहीं हो पाएंगे। तो अपने पितरों के लिए कुछ ना कुछ ज़रूर करते रहिए। मैं ये नहीं कहूँगा कि आप कर्जा लेके बहुत बड़ी पूजा करा दीजिए उनके लिए, नहीं, आप उनके नाम से अमावस्या हो गई, शनिवार का दिन हो गया, और जब भी आप दान पुण्य करना चाहते हैं करते रहिए। तो दोस्तों, ये था वीडियो कि आपको आपकी पूजा का लाभ क्यों नहीं मिलता। अगर किसी प्रेत आत्मा ने आपके शरीर पर कब्जा किया हुआ है तो आपके मंत्र जाप का, आपकी पूजा पाठ का लाभ उसको चला जाता है। दोस्तों, इस वीडियो को अपने रिश्तेदारों तक, अपने यार दोस्तों तक पहुंचाइए ताकि वो इन्हें फ्री देख सकें और इस वीडियो का लाभ उठा सकें। दोस्तों दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। इसको आप लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अभी तक मेरा चैनल Lalit Jyotish samadhan सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको सब्सक्राइब भी कर दीजिए। चलिए दोस्तों, इसी के साथ आपसे विदा लेना चाहूँगा। नमस्कार दोस्तों, जय श्री राम।